Hello friends, welcome to another version of Shomu's biology presents Know Your Exam series और यह सीरीज में हम बात करने वाल है कुछ exam के बारे में जिस exam में आपको जानना है कि कब exam conduct होता है, exam pattern क्या होता है, उसका fees क्या है, कैसे exam को qualify करना है और भी बहुत कुछ So stay tuned and watch the video Welcome back friends, welcome to another video from Shomu's biology और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इंडिया में PhD के क्या क्या स्कोप है That means PhD करने के स्कोप कैसे है और PhD होने के बाद इंडिया में क्या क्या कर सकते हैं यह बारे में हम बात करेंगे So stay tuned and watch the video So India में PhD के बहुत सारे स्कोप है and actually it's a growing field क्योंकि बहुत सारे लैब नया इंफ्रस्ट्रक्चर रहा है दे बाई दे तो बहुत सारे opportunities मिलेगा जो भी PhD लेकर काम करना चाहते PhD करना चाहते उसके बाद research काम करना चाहते है इंडिया में So especially में जब बात कर रहे हूं PhD के बारे में I am talking in terms of science साइंटिफिक जो यूनिट से और मैं कह सकता हूं कि जो science stream है उस science stream में जो PhD का options है वो काफी अच्छा है काफी बैतर है Art stream के भी PhD का options है मगर क्या है कि art stream का options के बारे मेरा जो idea कम है मैं खुद science stream से belong करता हूं प्रैक्टिकल लाइक फिजिक्स, mathematics and physical science that stream is separate तो यहां पर में medical stream के बारे में बात नहीं करूंगा क्यों कि medical stream जो है completely different है मगर यहां पर physics, mathematics का stream होता है और एक life sciences का stream होता है जिसमें सारे topic of life science include रहते है तो इन दोनों stream में ही आपको बहुत ही अच्छा opportunities मिलेंगे इंडिया में PhD करने के लिए क्योंकि बहुत सारे lab है different topics के लिए specially if I talk about life science stream, life science stream में practical as well as theory दोनों type का ही बहुत सारे exposure है इंडिया में नहां labs तयार हो रहा है हर जगा, हर universities में, institutes में और अच्छा काम भी बर रहा है, while physics and math का जो है थोरा सा पूराना lab है ज्यादा तर तो उसका क्या है के theoretical aspect थोरा ज्यादा है और जो practical aspect है थोरा कम मिलता है, it's not like अच्छा नहीं है, यह होता है थोरा practical aspect जो है वो कम मिलता है, क्योंकि life science में practical and theoretical aspects सारे Indian lab में almost equal distributed है, मगर बाहर आप देखेंगे, इंडिया से बाहर जाके आप देखेंगे तो वहाँ पर क्या होते है कि physical science, chemical science, math देखेंगे तो बात ही है कि actually PhD में होता क्या है, PhD is not about learning, क्योंकि हम तो सीख लेते हैं till masters तो PhD होता है creating knowledge, सो हमको सीखने के साथ साथ कुछ नया कुछ है वो खुद को invent करना परता है, उसको discover करना परता है ऐसा कुछ एक जो idea है PhD का, यह idea कुछ सालों से अब देखेंगे कुछ, मैं यह कह सकता हूं कि कुछ decade से वो थोरा सा faint होने वाला इंडिया में, क्या екुaking हो रहा है कि जो research हो रहा है उस research पर research होता है पर गाना यह स्टार्ट हुआ है यह सोचके जैसे कि गाना रीमेग होता है ना तो ऐसे फिंटी इसमें यह प्रॉब्लम हो जाता है कि जो जो पहले का रिसर्च उनीक था वो यूनिगनेस जो भी घटता जाता है यह ऐक प्रॉब्लम है मगर यह सारे इंस्टिटूट्स में नहीं है, अगर देखें तो कुछ इंस्टिटूट्स कुछ लाव ऐसे हैं, इंस्टिटूट्स में जो अच्छे काम अभी भी कर रहे हैं, ठीक तरीके से काम कर रहे हैं, मगर बाहर अप देखें इंडिया के, तो especially अगर देखें, European countries में द इंडिया के यह है, कि बहुत ज्यादा competition हो जाता है, इंट्रांस exam में PhD के लिए, हम जानते कि PhD के इंट्रांस examination मतलब कि national eligibility test देना पड़ता है, उसमें qualifying marks पाने के बाद ही उनको GRF, that is a fellowship मिलता है for PhD, मगर यह एक बात है कि यह जो research oriented thinking है, research oriented जो एक study है, यह study होता है US में, यह study होता है Europe में, but बहुत कम होता है इंडिया में, यह पर theory का जो zone है वो बहुत ज्यादा होता है, because हमको theory बहुत अच्छा आता है सबको, मगर practical application ही वो बहुत weak है, इसलिए जब हम exam देने जाते है CSI NET और UGC NET exam, हमको पता चलता है कि जो analytical question होता है, हम attend करने में दिक्कत होते ह वहां का जो idea है application वाला वो practical से develop करता है, theory से कभी develop नहीं करता है, तो जितना अच्छा practical करेगा कोई, जितना अच्छा practical practice करेगा कोई, उसका वो analytical part वाला answer का जो जगा वो नहीं clear होगा, एक simple से experiment करके आप लोग चेक कर सकते हो, कि आप वर्ल्ट के famous जो lectures है ना, उस फ्री में available है, वो MIT open courseware हो, या भी UC Berkeley का courseware हो, अब किसी भी courseware में जा सकते हैं, उस class में से recorded version आप देख सकते हैं, वहां पर कुछ module का homework दिया जाता है, तो उस homework में कुछ questions रहते हैं, एक topic के ऊपर, उस topic का जो questions है, वो आप solve करने के try कीजिए, अगर आप नेट के लिए प्रिपेर हो ल मालूम है, वगर जब आप उस question के answer करने जाएंगे, तो आपको पता चलेगा कहाँ पर loophole है, कहाँ पर आपने चुके उस चीज को परने के लिए, तो ये बहुत ही एक important eye-opener रहता है, मेरे लिए भी में जब देखा था है, इमेटे open courseware का questions तुरसा अलग होता था, वो हमारे college की question से तरह नहीं होता है, linear नहीं होता है, थोड़ा differently think करना परता है, but वो thinking अच्छा है, अब college में कम marks पाओ, ये अच्छा है, बगर net qualify करो ये ज्यादा important है, मगर हम क्या करते है, college में, university में बहुत अच्छा marks ले लेते हैं, score कर लेते हैं, मगर जाके net में हम qualify नहीं करते है ये ही problem होता है, तो ये एक problem है, तो PhD अगर देखना है, इंडिया में options क्या है, mostly PhD होने के साथ-साथ options ये रहता है, कि आप किसी university का college का lecturer बनो, assistant professor, then associate professor बनो, और extreme रहता है कि आप जाके research करो, researcher बनो, scientist बनो, तो ये जो अगर देखें कि आप college है, या फिर research organization है, ये government, non-government body, द government हो, तो non-government से आपको मिलेंगे, different organization से आपको मिलेंगे, अगर government job करना है, solely, जो के research based job है, ऐसे भी है, DRDO, ISRO, भेल, ऐसे कुछ organization है, भाबा, आटो, मिक research center, ऐसे कुछ organization से, जहां पर आप directly join कर सकते है, with your knowledge of subject, आप PhD करने के बाद join कर सकते हैं, और अगर आपके पास PhD है, तो आप R&D, research and development बोलके, zone होते है, designation होते है, every single company have it, research and development, तो वो company का research and development होता है, वहाँ पर product के लिए research करना परता है, कुछ अच्छा product लाना परता है, product की improve करना परता है, उसका जो काम होता है, वो भी आप कर सकते हैं, industry में, तो पहले आपको सोचना है कि PhD के बाद आप क्या कर करने बाले, आप teaching में आना चाहते है, या फिर आप research में आना चाहते है, या फिर आप hardcore industry based कोई job करना चाहते है, कोई अगर चाहते है कि मैं no strings attached industry based job करूंगा, मुझे handsome salary मिले, तो वहाँ पर बैतर है के R&D में जाए, private company की, government में भी R&D है, तो वो भी अच्छा बात है, अब जा सकते हैं, और अगर आप चाहे हाट को अब research करेंगे, तो मेरा सला है कि after MSC आप PhD करें इंडिया से, उसके बाद बाहर जाए, बाहर postdoc कीजिए, थोड़ा exposure increase कीजिए, क्या होते है, इंडिया में मैंने बोला कि जो तरीके है PhD के वो थोड़ा सा practical oriented ज्यादा है, especially physics, mathematics और chemical science के पार तर, तो क्या होता है कि बाहर जाके आप practical exposure है, थोड़ा से increase कीजिए, फिर उसके बाद क्या होगा, आपको research का जो aptitude होगा, वो ज्यादा बैतर रहेगा, आप research करने में बहुत help मिलेगी, अपार्ट फॉम दाट, अगर आपको teaching करना है, teaching आप college, government college and university में कर सकते हैं, या फिर private में कर सकते हैं, या फिर coaching institute में कर सकते हैं, coaching institute अभी का बहुत ही बड़ा एक business opportunity है, इंडिया में, जो flourish कर रहा है day by day, और upcoming years में भी बहुत improve करेंगे, तो आप coaching institute में solely join कर सकते हैं, या फिर बहुत सरह ऐसे startup companies हैं, जो start हो रहे हैं, जैस पर research के लिए लोग चाहिए ह होता है, आप वहाँ पर भी join कर सकते हैं, थोरा सा अलग career पत लेकर काम कर सकते हैं, मगर यह सला है कि अगर आप बाहर जाके PhD करना चाहते हैं, तो तब आपके दिमाग में एक चीज होना जरूरी है, कि आप बाहर सेटल होना चाहते हैं, या फिर आप सिर बाहर जाके PhD करके आप फिर से इंडिया वापस आएंगे, अगर आपको फिर से इंडिया वापस आना है, सेटलमें इंडिया में ही चाहिए, तो आप यह कर सकते हैं कि इंडिया से पीजी करके, पोस्ट डॉक बाहर से करें, वहाँ पर एक दो साल का experience ले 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 फिर इंडिया में आएं और को आपको आपका रिसर्च एप्टिट्वट अच्छ रहता है, आपका तरीक तरीका जो है आप बहुत एच्छ चीक लेते हैं, मगर आपको यह आईडिया है कि आप बाहर जा के सेटल होँगे, पीजी करेंगे, तो यह बहुत प्रोब्लम होगा कि आप MSC यहां से इंडिया से क्योंकि यह जो difference है जो type का learning होता है इंडिया में और US में वो curve में थोड़ा difference है तो आपको बहुत सारे बहुत सारे रूम जो है उसको cover करना परेगा बहुत सारे चीज आपको unknown मिलेगे बहुत सारे questions और जो तरीके हैं वहां पर research करने के वहां पर जो learning के तरीके हैं उसको adapt करने के लिए थोड़ा time लग जाता है तो यह always better रहते हैं कि आप MST अगर इंडिया से कर रहे तो ठीक है फ इस angle से questions होता है कैसे सोच नहीं है सब आप जान लीजे वहां पर MS कर लीजे एक साल के उसके बाद क्या करेंगे आप visa renew कर लीजे फिर वहां पर PhD सो वह एक साल में जाओ MS कर रहे हो आप दूनते रहे हैं पीजे कहां पर होगा क्यासे कर सकते हैं वहां पर आप एक अच्छा profile बिल्ड कीजे खुद की एक अच्छा experience बिल्ड कीजे कुछ रिसर्च पेपर आपके MSD टाइम का आप अलड़ी लिख लीजे ताकि जो जो companies है य सब्सक्राइब के लिए मगर जो research-oriented PhD है वहां पर institute यह देखते हैं कि इंट्रेस्टेट है या नहीं तो MSC लेवल पर किसी के 4-5 पेपर है टेपर मॉडरेग फेक्टर तु बहूत होता है वहां पर तो यह बाते वार जा करना तो पहले होँ आपके MSD करने के बात पीच्टी करना अच्छा बात है मगर अगर इंडिया से ही पेच्टी करते हैं physics और chemistry इस्ट्री और Mathematical Science में मैं कहूंगा कि बहुत है बाहर जाके PhD करें और फिर इंडिया में आए हो जाके MS करने के बाद PhD करें और अगर लाइफ साइंस में हैं इंडिया में बहुत अच्छा अच्छा इंस्टिट्ट से अगर आप PhD करते हैं उसके बाद आप पोस्टो करने के लिए बाहर जाई है डेफिनेटी पोस्टो कीजिए क्योंकि PhD करने के बाद इंडिया में पीच्डी का जो क्वालिफिकेशन का जो लिमिट है वो भी इंक्रीज कर रहा है क्योंकि इनों जो लैब है उसका नंबर उतने जल्दी इंक्रीज नहीं कर रहा है मगर जो स्टूडेंट्स पास आउट हो रहा है ज्यादा हो रहा है तो कंपेटिशन वहां भी रहेगा अब यह मत सोचेगा कि पीच्डी हो गया चलो आप कंपेटिशन तो बहुत कम रहेगा मुझे मिली जाएगा कोई जाएगा यह सोच आप पर क्या करना चाहते है अगर आपका फीचर पात है कि में सोली रिसेर्च करना का ओ को हूँ और रिसेर्च कि हां चाहता हूं तो बैर बाहर जाएगो आप बाहर जाओ जाओ पर पोस्टॉक कर उद्ध करने के बाद फिर आके हम पर जोईन करो और अगर यह बात है कि नहीं मैं कोई डिरेटली कोई R&D में जॉइन करना चाहता हूँ कोई इंडस्ट्री की तो वहां पर भी आपको इंडिया से पीडी करने से चल जाएगा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और वहां पर भी थोरा बहुत रिसेच वेपर होना जरूरी होता है फ्यू टाइम्स अदर देन दा इस फाइन और अगर आपको यह सोचना होगा कि आप यहाँ पर थिरूरी का वाले ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो यहाँ पर आप कर सकते हो कि इंडिया से पीजडी करो और उसका जो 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 नहीं वो थोरा सा इंक्रीस्ट एक्य जो पॉजिशन जहता है वो थोडा ख्लोस पॉजिशन जहता है क्योंकि यह पर यह एक चॉरिटी चाहते हैं इसके एक रिजन तो यह है कि जोब मिल जाए जोग है किर काम करो ना तरहो किसी को कुछ मालूम नहीं पर देख यह एक एक इंडिया के job section में, कि security चाहिए, बाहर में क्या होता है कि even Harvard और MIT बढ़ा जो इन्यूवर्सिटीज इंस्टिटूट्स होते हैं, वहां पर भी दो तरीके का position होता है, वहां तो है tenured professor और बाकी का सब जो professors होता है, वो short time duration के professors होते हैं, जहां पर क्या होता है कि 5 साल, 2 साल, 2 साल के बाद renewal, फिर से 5 साल renewal, ऐसे चलता रहता है, ताके वो जो individual है, उनको हर वक्त perform करना पर है अच्छी तरीके से, so that education हो उसके quality बज़ा रहे हैं, और कुछ teachers हैं, जो eminent scientist हैं उन लोग को दिया जाता है, tenured post, मतलब के lifelong post, मगर इंडिया में हर कोई चाहता है lifelong post, क्योंकि security चाह by day, जो interest है, PhD के तरफ वो भी घट रहा है, अब हर कोई exam दे रहा है, PhD scholars जो है, उसको देखो, उसको ठीक नहीं कि PhD करना है, कि क्या कुछ और करना है, तो पहले ये decide कर लिजिए कि कहां पर जाना है, मुझे PhD करना है, solely for research करना है, मुझे college में lecturer बना है, या फिर मुझे कोई R& industry में काम करना है, ये तीनों चीज के लिए तीनों तरीके से prepare करना परेगा, शुरुआत से ही, ऐसा नहीं है कि कुछ भी मिल जाए, जो ही मिल जाए, कर लूँगा, क्योंकि जादा तक तरीके में यही होता है, कि लोग सस्ते research कर लेंगे, PhD करते, उसके बाद postdoc में जाते, कर इंडिया में आते, जब research lab में vacances नहीं रहता है, तो क्या करते है, ये college है, college में lecture बन जाओ, उन लोग को पता है कि उन लोग अच्छे lecture नहीं बन पाएंगे, उसका जो explanation skills से अच्छा नहीं है, उन लोग का जो presentation skills से अच्छा नहीं है, उन लोग अच्छे researcher बन सकते थे, मगर research में जाते नहीं है, चले जाते है, assistant professor में, तो ऐसा हो जाए कि university और college के assistant professor का जो जुन बरते जा रहा है, वो teaching में zero है, अच्छा नहीं है, बगर वो increase होते जा रहे है, और as a result क्या हो रहा है कि teaching अगर strong नहीं होगा किसी country का, तो अगला generation जो अच्छा नहीं आएगा, यही problem repeatedly ह होता रहा है, एक continue हो रहा है, यही अच्छा थिंग नहीं है, क्योंकि यह जो guidance है, सुभे से नहीं मिलता है, start से नहीं मिलता है, जो starting से guidance होना है, मुझे यही बनना है, और वही बनके मैं दिखाऊंगा, वही direction में जाऊंगा, क्योंकि अभी लोग पो लगता है कि कुछ भी म चाके you can do, because you know, universities and colleges are literally killing good minds, actually genius को convert कर रहा है, यही हो रहा है, और यह मेरे बात नहीं है, क्योंकि मैं कौन होता हूँ, judge करने वाला यहां पर, यह बात है, कुछ ऐसे educationist की, जो दिखविजे educationist है, worldwide famous educationist है, ऐसे कुछ लोगों का मानना है, कि जो schooling है, जो college और universities है, वो convert कर रहा ह genius को idiot में, यही हो रहा है, सामने दिखाई भी देगा आपको, अगर आप continue preparation कर रहें जाओंगे तो, तो यही है PhD, PhD का scope से इंडिया में है, abroad में भी है, decide कर लो, काँपा settle होना है, कैसे जाना है, उसके बाद, वैसे साब से काम करो, और मेरा अगले वीडियो में यह बताऊंग कि अगर PhD कर सकते हो, तो कुछ ना कुछ क्यों, कुछ ना कुछ की वर्से में मत रहो, यह सोचो कि PhD करने के बाद कुछ अच्छा मिले, कैसे मिले, क्या करना है, okay, so hope यह वीडियो आप लोग को पसंद होगा, तो अगर आप वीडियो से help मिलता है, तो definitely subscribe कीजिए, and share कीजिए video with your friends, and do not forget to subscribe to my channel, because you will get tons of these informative videos yet to come.